Welcome to Unique Web School इस वीडियो में हम लोग आपको देखेंगे किस तरह से आप लोग आपका जो प्लेटूप जो इसकीव है प्लेटूप दा अल्टिमेट वीडियो सीमेस और वीडियो शेरिंग प्लेट्फरम दिये अगर आप लोग वाइफसाइट के एट किये हो तो आप लोग कमोन जो वान एरोर और आप लोग फैस कर सकते हो जो एरोर है मैं आपको यहाप पर देखाता हूँ इरोर है इरोर 403 the request cannot be complete because you have exceeded your koda ठीके इस तरह का इरोर आपका शो होगा तो यह हमारा वाइबसाइट है यह जो इरोर है यह किस टाइम शो होगा जोब आप लोग कोई भी योटूप का वीडियो इंपोर्ट करते हो तो इस तरह सा जो इरोर है और आपका सामने शो होगा तो मैं आपको देखाता हूँ कैसे यह इरोर शो होता है तो मेरा जो कोई भी वीडियो है, इस वीडियो को मैं कोपी करता हूँ लिंक को, उसके बाद अगर मेरा जो वेपसाइट है, इसमें अगर मैं यहाँ पर इन्पोर्ट बटन में क्लिक करके, यहाँ पर मैं लिंक को पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर वीडियो को सर्च करता तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो Error 403 The request cannot be complete इस तरह से Error यहाँ पर show हो रहा है मैं दूसरे कोई भी वीडियो को अगर यहाँ पर देखाता हूँ तो Sam जो Error है वो यहाँ पर show होगा तो मैं इस वीडियो को यहाँ से कोपी करता हूँ और यहाँ से मैं इस लिंक को पेस्ट करके यहाँ पर वीडियो को सर्स करता हूँ Sam Error show हो रहा है हमारा जो योट्यूब का वीडियो है और यहाँ पर इंपर नहीं हो रहा है अगर आपका साइड में इस तरह से Error show होता है तो आप लोग इस वीडियो को completely देखिए और इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा step by step किस तरह से यह जो Error है इसको सर्फ करते है तो basically यह हमारा website है इसको हम लोग create किया है इसको किस तरह से install करते है यह जो skip है इसके अगर वीडियो देखना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर देख सेकते हो यहाँ पर how to install play to the ultimate वीडियो sharing PSP skip इसको हम लोग इस वीडियो करके आपको देखाया है तो इस वीडियो में हम लोग जो Error के बात कर रहे है उस Error को solve करते है इसको हम लोग close करते है और यह जो Error है इसको solve करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर admin area में जाना होगा यहाँ पर आपको जाना होगा admin area में admin area में आने के बाद आपको यहाँ पर setting option और यहाँ पर website information में जाना होगा वाइबसाइड इन्फर्मेशन में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो फिसर एपियाई की और इन्फर्मेशन यहाँ पर जो योटुप का एपियाई की दिया हुआ है यह जो एपियाई की दिया हुआ है यह है जो ओथोर है इस स्किप का उसका एपियाई की उस ओथोर का जो इमेल एकाउंट है उससे जो API की जनरेट हुआ है इसलिए हमारा सामने जो error है वो शो हो रहा है क्योंकि हम लोग खुद यह जो code है इसको जनरेट करके नहीं दिया है तो हम लोगों को क्या करना है यह जो API की है इसको होटा देना है होटा देना के बाद आपको अपना जो API की YouTube का ओ यहापर डालना है अपको उस ब्राउजर में आपको ओपकोश Gmail एकशन लोगिन करना है ठेके तो मेरा इस ब्राउजर में जीमेल एक डाल में लोगिन है तो मैं यहापर क्या करोंगा यहापर én search करूंगा Google Cloud console यहाप्र Google Cloud console लिककर आपको search करना है तो मैं यहां पर search किया हूँ, उसके बाद यहां पर Google Cloud Platform का जो official website है वो यहां पर आपके सामने आ जाएगा, आपको क्या करना है, आपको इस website में जाना है, और अगर इस website में आपका पहले से account बना हुआ है, तो आप लोग next step को follow कीजे, तो मेरा कोई भी website यहां पर बना नहीं ह हुआ है, इसलिए मेरा को welcome देखा रहा है, और मेरा जो यहां पर account है, और create करने के लिए बॉल रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मेरा जो country है, उसको select करना है, आपका country उसको select करना है, उसके बाद यहां पर I agree और email update में क्लिक करके, यहां पर agree and continue बाटन में क्लिक कर दे रहा है तो मैं यहां पर continue बाटन में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, तो यहां पर हमारा जो account है, वो create हो चुका है, यहां पर देखा रहा है, study or free try, इसको हम लोग dismiss कर दे सकते हैं, उसके बाद यहां पर search project, यहां पर हम लोगों का कोई भी project नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, यहा पर आपको search project में आना है, उसके बाद यहां पर new project में click करना है, यहां पर new project में click करना है, उसके बाद यहां पर आपका project है, उसका नाम यहां पर दे रहा है, तो आप लोग यहां पर 12 project create कर सकते हो, ठीक है, यहां पर देख सकते हो, we have 12 project, तो यहां पर आपका जो project है, उसका मैं project का नाम राखता हूँ YouTube API की ठीक है आप लोग कोई भी project का नाम यहाँ पर राख सकते हूँ ठीक है उसके बाद अगर आप location देना चाहते हो तो दे सकते हो यहाँ पर browser में click करके यहाँ पर location दे सकते हो लेकिन यह देने के जरूरत नहीं है इसको हम लोग close करते हैं उसके ब यहाँ पर create हो रहा है YouTube API की नाम का जो project है यहाँ पर create हो चुका है यहाँ पर देख सकतो हम लोग किया करेंगे हम लोग इस project को select करेंगे इसलिए यहाँ पर select project में click करता हूँ और मेरा जो project है यहाँ पर open हो चुका है यहाँ पर देख सकतो यह YouTube API की यह मेरा project है और यहाँ प पर click करके मैं मेरा project कर सकता हूँ, तो यहां पर मैंना project है ऑपन हो चुका है, तो इस बर हम लोग क्या करेंगे यहां पर हम लोग जाएंगे API AND Service option में यहां पर देख सेका हैं, आप लोग API AND Service यहां पर click करना है, यहां पर क्लिक करके आपको यहाँ पर आ रहा है उसके बाद यहाँ पर आपको service add करना है तो हम लोग यहाँ पर जाएंगे laboratory में यहाँ पर जाते हैं और welcome to laboratory तो इसको close करते हैं और यहाँ पर हम लोग scroll down करेंगे और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं YouTube नम का feature यहाँ पर है यहाँ पर आपको क्या करना है आपको यहाँ पर YouTube data API v3 इसको select करना है तो इसमें आप लोगों को यहाँ पर click करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको enable करना है देख सकते हो यहाँ पर enable करने के option है यहाँ पर मैं इसको enable कर देता हूँ तो मेरा जो यहाँ पर service है वो enable हो जाएगा तो मैं wait करता हूँ देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो service है वो enable हो रहा है ओके तो देख सकते हो हमारा जो service है YouTube Data API V3 इसको Enable किया है हम लोग तो यहाँ पर देख सकते हो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर इसमें क्लिक करेंगे यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे Select API V3 यहाँ पर रहेगा उसके बाद यहाँ पर User Data और Public Data तो आपको यहाँ पर public data में click करना है उसके बद यहाँ पर next में click करना है ठीक है next में click करना के बाद आपको next option में लेकर जाएगा इहाँ पर देख सकते हो इहाँ पर और देख सकते हो हमारा जो API की है और यहाँ पर है तो यहाँ पर आप लोग देख सेकते हो मेरा API key में पेस्ट कर दिया हो और इसको मैं reload कर देता हूँ एक बार अगड़ और देखसेकते हो हमारा API key है ओवो यहाँ पर है उसके बाद हमारा website में जाता हूँ वर्ट साइट में आने के बाद यहां पर मैं इंपोर्ट बटन में क्लिक करता हूँ और यहां पर मैं कोई भी वीडियो को लेता हूँ इस वीडियो को ही में कोफी करता हूँ उसके बाद यहां पर मैं वीडियो को छोट देता हूँ उसके बाद यहाँ पर वीडियो को एड करता हूँ और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा जो वीडियो है वो इंपोर्ट हो चुका है यहाँ पर मेरा वीडियो का URL आ गया है उसके बाद यहाँ पर वीडियो का टाइटेल आ गया है उसके बाद मेरा जो वीडियो का description है वो भी यहाप पर आ गया है और यहाप पर देख सकते हो मेरा जो वीडियो का thumbnail है वो भी आ गया है यहापर category हम लोग यहापर select कर सकते हैं यहापर हम लोग कोई भी entertainment sub category नहीं है तो हम लोग इसको select करते हैं public ओके यहापर हमारा जो default tag है वो भी यहापर आ गया है हमारा इस वीडियो में जो भी tag दिया हुआ है वो tag यहापर आ गया है automatically उसकी बाद अगर हम लोग publish बाटन में क्लिक करते हैं तो हमारा जो वीडियो है वो यहापर publish हो जाएगा हमारा website में देख सकतो इसको हम लोग यहापर किलिक करके open भी कर सकते हैं यहापर sound को अप करते हैं देख सकतो हमारा website में हमारा जो वीडियो हम लोग YouTube से लिया हुआ है इंपोर्ट करके वो यहापर open हो रहा है तो आप लोग कोई भी वीडियो यहापर इंपोर्ट कर सकते हो दूसरे चैनल का भी वीडियो कोई भी वीडियो यहापर ले सकते हो तो यह जो problem है यह जो error है यह error आपको कभी भी show नहीं होगा जब तक आपका जो quota है वो खोतम नहीं हो जाता तो मैं इस वीडियो को import करके आपको देखाता हूँ तो देख सकते हो यह जो वीडियो है यहापर आ गया है उसके बाद यहापर publish बटन में अगर मुए क्लिक करता हूँ तो वीडियो यहापर publish हो जाएगा तो इसी तरह से आप लोग यह जो error है इसको solve कर सकते हो आगर इस वीडियो आपको आच्छा लगा है तो लाइक किजिए, share किजिए, comment किजिए और हमाँ जो यूनी गवी स्कूल है इसको subscribe करके हमारे साथ बने रहे है Thanks